नमस्कार, मैं साक्षी, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। NIT Patna की क्षमता में होगा इजाफा। बिहार लघु उद्यमी योजना के लिए आवेदन शुरू। बिहार के बैंकों में खाताधारकों के करोड़ों रुपए लावारिस। tourism industry में महिलाओं ने पुरुषों को छोड़ा पीछे। युवराज धवन ने शुभम गिल की तारीफ की। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। NIT Patna की क्षमता में होगा इजाफा। NIT Patna की क्षमता में और इजाफा किया जाएगा। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने यह ऐलान कर दिया है। वो यहां बीसीई एनआईटी के पूर्ववर्ती छात्र मिलन समारोह में पहुंचे थे। उद्घाटन के बाद उन्होंने कहा है कि जब वो इस कॉलेज में पढ़ते थे तो इसकी क्षमता 500 थी, अब ये बढ़कर 5000 हो चुकी है। इसकी क्षमता में और इजाफा किया जाएगा और 1000 की बढ़ोतरी होगी। बिहटा में 125 एकड़ में इसके दूसरे कैंपस का निर्माण चल रहा है। इस दौरान मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने यह भी घोषणा कर दी है कि यहाँ इंक्यूबेशन सेंटर बनाया जाएगा। अगले साल तक ये बनकर तैयार होगा। सीएम ने पूर्ववर्ती के छात्रों को सम्मानित किया और इस दौरान उन्होंने घोषणा कर दी है कि पीएमसीएच को 5460 बेड की क्षमता में विकसित किया जाएगा। Diara इलाके में आतंक खत्म करने के लिए सरकार का एक्शन शुरू। बिहार सरकार ने Diara इलाके में आतंक को खत्म करने के लिए एक्शन शुरू कर दिया है। इन इलाकों में जमे अपराधियों, माफिया और तस्करों को खदेड़ा जाएगा। फिलहाल इसके लिए स्पेशल पुलिस कैंप करने की तैयारी चल रही है। इसके लिए खासकर गंगा, कोसी, सोन और गंडक नदी को चुना गया है। कहा जाता है कि नदियों के आसपास आपराधिक गतिविधियां अधिक होती है। इसी का ख्याल रखते हुए 50 पुलिस कैंप बनाने की रणनीति तैयार हो रही है। वहीं समय के आधार पर इसकी संख्या भी बढ़ाई जा सकती है। विभाग का बंटवारा होने के बाद मंत्रियों ने संभाला प्रभार। सोमवार को सभी मंत्री कार्यालय पहुंचे। मंत्री विजय कुमार चौधरी भी अपने दफ्तर पहुंचे। यहां विभाग के अधिकारियों ने उनका स्वागत किया। मंत्री ने अफसरों के साथ मीटिंग भी की है। नीतीश सरकार के मंत्री सुमित सिंह ने भी अपना पद ग्रहण किया। इस दौरान उन्होंने कहा है कि हम लोग तोड़ने में नहीं बल्कि जोड़ने में विश्वास रखते हैं। यदि कांग्रेस का विधायक हमारे पास आता है तो हम उनका स्वागत करेंगे। यदि वो मानते हैं कि खेला होगा तो हम खिलाड़ी हैं। tourism industry में महिलाओं ने पुरुषों को छोड़ा पीछे। पर्यटन के क्षेत्र में महिलाओं ने पुरुषों को पीछे छोड़ दिया है। कुल कार्यरत लोगों में महिलाओं की संख्या उनहत्तर फीसदी है। केंद्र सरकार के ई श्रम पोर्टल पर निबंधन से ये जानकारी सामने आई है। बिहार में टूरिज्म के क्षेत्र में तीन लाख छियानवे हजार से अधिक लोग काम कर रहे हैं। पर्यटन के क्षेत्र में काम करने वाले लोगों में बिहार तीसरे स्थान पर आता है। इसमें दो लाख चौहत्तर हजार महिलाएं काम में लगी हुई है। इक्कीस हजार छह सौ तिरपन पुरुष ही पर्यटन के क्षेत्र में काम करते हैं।
उम्र के हिसाब से देखें तो छियासठ दशमलव तीन शून्य फीसदी लोग इस क्षेत्र में हैं। आपको बता दें कि महिलाएं किचन से लेकर वेटर और गाइड का काम कर रही है। बिहार में शिक्षक संघ ने सक्षमता परीक्षा का किया विरोध। बिहार में शिक्षक संघ ने ऑनलाइन सक्षमता परीक्षा का विरोध करना शुरू कर दिया है। बिहार राज्य प्राथमिक शिक्षक संघ का कहना है कि सक्षमता परीक्षा के संदर्भ में कमेटी की अनुशंसा सही नहीं है। संघ का कहना है कि ये अनुशंसा नियम विरोधी और हास्यास्पद है। इनका कहना है कि अगर शिक्षकों को कंप्यूटर की जानकारी नहीं है तो वो सक्षमता परीक्षा कैसे देंगे। इसके लिए उन्हें प्रशिक्षित भी नहीं किया जा रहा है। संघ ने सवाल उठाया है कि 50 साल से अधिक आयु वाले शिक्षक जो 20 साल से कार्यरत है, वो ऑनलाइन परीक्षा आखिर कैसे देंगे। इन्होंने मांग की है कि सभी शिक्षकों की परीक्षा ऑफलाइन ली जाए। बिहार लघु उद्यमी योजना के लिए आवेदन शुरू। बिहार उद्योग विभाग ने अलग अलग वर्ग के गरीब परिवार की आर्थिक मदद के लिए बिहार लघु उद्यमी योजना की शुरुआत की है। इसके लिए आज से आवेदन शुरू हो चुका है। चौरानवे लाख गरीब परिवारों को तीन किस्तों में दो दो लाख रुपए की मदद की जाएगी। लोगों को लघु उद्योग शुरू करने के लिए ये मदद की जाएगी। सरकार ने इसके लिए चौरानवे लाख गरीब परिवारों को चिन्हित किया है। उसके बाद इससे संबंधित बिल भी कैबिनेट में पास हो चुका है। सरकार ने इसके लिए एक हजार दो सौ पचास करोड़ रुपए की राशि की व्यवस्था की है। पांच सालों की इस योजना में 20 फरवरी तक आवेदन किया जा सकता है। बिहार के बैंकों में खाताधारकों के करोड़ों रुपए लावारिस। बिहार के बैंकों में खाताधारकों के करोड़ों रुपए लावारिस पड़े हैं। सरकार बैंक अब इनके नॉमिनी को खोज रही है। वहीं अगर किसी का पता नहीं चलता है तो इन पैसों को विकास कार्य में लगाया जाएगा। साल 2024 में जमाकर्ता शिक्षा और जागरूकता कोष में 2500 करोड़ को ट्रांसफर किया जा सकता है। बैंकिंग नियामक रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने इस संबंध में सभी बैंक को आदेश जारी कर दिया है। वहीं यदि किसी नॉमिनी को ये राशि निकालनी है तो उन्हें पूरा दस्तावेज जमा करना पड़ेगा। आपको बता दें कि निष्क्रिय खातों पर भी ब्याज मिलता है। वहीं बैंक को सही जानकारी नहीं देने पर दोनों पक्षों का नुकसान हो सकता है। खाता फिर से चालू करने पर कोई शुल्क नहीं देना पड़ेगा। बैंक की वेबसाइट पर unclaimed रकम का ब्यौरा देना जरूरी होता है। इससे इन खातों की जानकारी ली जा सकती है। इंडोनेशिया की लड़की ने बिहारी लड़के से मोतिहारी में की शादी। मोतिहारी के पताही थाना क्षेत्र निवासी युवक ने इंडोनेशिया की लड़की से हिंदू रीति रिवाज से शादी की है। दोनों के परिवार वाले इस शादी के खिलाफ थे। उसके बाद दोनों ने अपने अपने परिजनों को मनाकर शादी रचा ली है।
इनकी शादी को देखने के लिए पूरा गांव उमड़ पड़ा। ताइवान में दोनों की मुलाकात हुई थी। लड़की यहाँ की भाषा नहीं जानती है, लेकिन उसके अनुसार यहाँ के लोगों का व्यवहार काफी अच्छा है। आपको बता दें कि भारी संख्या में लोग भी इस शादी को देखने के लिए पहुंचे और उसके बाद दूल्हा और दुल्हन ने सभी का आशीर्वाद लिया। पटना में सट्टेबाजी का झांसा देकर लाखों की ठगी। पटना के कदमकुआं इलाके में सट्टेबाजी का झांसा देकर युवक के साथ दो लाख से अधिक रुपए की ठगी हुई है। प्रदीप कुमार नाम के युवक से साइबर शातिरों ने सट्टेबाजी में मुनाफा देने का झांसा देकर उनका बैंक खाता खाली कर दिया। शातिरों ने युवक को मोबाइल पर एक लिंक भेजा। शुरुआत में युवक को दस हजार रुपए का मुनाफा भी हुआ था। इसी लालच में वो फंस गया। उसके बाद उसने लाखों रुपए इसमें लगा दिए, लेकिन फिर जब युवक ने ऐप खोलने का प्रयास किया तो ऐप ब्लॉक हो चुका था। सुशील मोदी का बयान, झूठी विकास गाथा दिखा रहे Tejashwi Yadav. राज्यसभा सांसद सुशील मोदी ने बयान दिया है और उन्होंने कहा है कि Tejashwi Yadav लोगों को झूठी विकास गाथा दिखा रहे हैं। जिन्होंने सत्रह महीने तक राज किया है वो ये दिखाएं कि यहाँ कितनी बार पुलिस पर हमला हुआ। सुशील मोदी ने नौकरी के बदले जमीन घोटाले को लेकर भी लालू परिवार पर हमला बोला है। उन्होंने कहा है कि मीसा भारती सहित तीन लोगों को कोर्ट में उपस्थित होना है। Tejashwi Yadav को बताना चाहिए कि सच क्या है। ईडी ने न्यायालय के सामने ठोस प्रमाण पत्र पेश किए हैं। सुशील मोदी ने आगे कहा है कि लालू परिवार बताए कि अमित कात्याल कौन है, जिनकी कंपनी ने रेलवे में नौकरी पाने वाले की जमीन खरीदी थी। आरजेडी ने Samrat Chaudhary को सरकार बचाने का दिया चैलेंज। आरजेडी के प्रवक्ता मृत्युंजय तिवारी ने Samrat Chaudhary को चैलेंज दिया है। उन्होंने कहा है कि 12 तारीख को फ्लोर टेस्ट में अपनी सरकार बचा ले। मृत्युंजय तिवारी ने कहा है कि Tejashwi Yadav ने खेला होने का ऐलान किया और ऐसा होगा। वहीं कांग्रेस के प्रवक्ता असित नाथ ने कहा है कि Samrat Chaudhary ने सही कहा है कि सारी फाइलें खुलेगी। साल 2024 में सरकार बदलेगी तो फाइल खुलेगी। नरेंद्र मोदी और अमित शाह भी जेल जा सकते हैं। आपको बता दें कि Samrat Chaudhary ने कहा था कि वो सारी फाइलें खोलेंगे। इसके बाद आरजेडी और कांग्रेस की प्रतिक्रिया सामने आई। पप्पू यादव ने पूर्णिया को नंबर वन लोकसभा बनाने का किया संकल्प। आगामी लोकसभा चुनाव को लेकर सभी पार्टियों ने तैयारी शुरू कर दी है। इसी क्रम में पप्पू यादव प्रणाम पूर्णिया अभियान कर रहे हैं। इस दौरान उन्होंने पूर्णिया को नंबर वन लोकसभा बनाने का संकल्प लिया। इसके साथ ही उन्होंने कहा है कि बनमनखी प्रखंड के हर पंचायत में लोगों के बीच सुविधा का अभाव है। यहाँ तक कि स्कूल नहीं है तो कहीं अस्पताल नहीं है, कहीं नहर और पंचायत भवन नहीं है। आम लोगों का जीवन बदहाल हो चुका है। इसके लिए कुछ विधायक और सांसद जिम्मेदार है। इस पर विचार करते हुए पूर्णिया की जनता को एकजुट होना होगा। यहाँ का विकास कोई नेता नहीं बल्कि आपका बेटा करेगा और आपका बेटा घर घर जाकर लोगों का आशीर्वाद ले रहा है।
कांग्रेस के विधायकों के हैदराबाद शिफ्ट होने पर अखिलेश प्रसाद ने बताया कारण। कांग्रेस के 19 में से 16 विधायकों को हैदराबाद शिफ्ट कर दिया गया है और उसके बाद अखिलेश प्रसाद ने इसका कारण बताया है। नई सरकार का 12 फरवरी को फ्लोर टेस्ट होना है, उससे पहले कांग्रेस के 16 विधायक हैदराबाद भेज दिए गए। इसको लेकर अखिलेश प्रसाद ने कहा है कि सभी तेलंगाना में बनी नई सरकार को बधाई देने गए हैं। वो यहां मुख्यमंत्री से मिलेंगे और उन्हें बधाई देंगे। वहीं कयास लगाए जा रहे हैं कि कांग्रेस ने टूट के डर से विधायकों को हैदराबाद भेजा है। आपको बता दें कि 28 जनवरी को बिहार में नई सरकार बनने के बाद कांग्रेस में टूट की चर्चा हो रही है। खगड़िया में प्रशांत किशोर का बयान, बच्चों के बेहतर कल के लिए करे वोट। प्रशांत किशोर बीते सत्रह महीनों से पदयात्रा कर रहे हैं। फिलहाल वो खगड़िया में हैं। यहाँ उन्होंने कहा है कि हम लोगों से पूछते हैं कि वो वोट क्यों देते हैं। उस पर लोग बताते हैं कि हमारी जाति का नेता खड़ा था इसलिए वोट कर दिया, मुर्गा भात खाए या पाँच सौ रुपए लिए इसलिए वोट कर दिया। प्रशांत किशोर ने कहा है कि वोट की सही कीमत आपके बच्चे की शिक्षा व रोजगार है। रहीमपुर गांव में जनसभा को संबोधित करते हुए प्रशांत किशोर ने कहा कि लाखों रुपए का वोट जाति के नाम पर मुफ्त में देने पर गरीबी खत्म नहीं होगी। आप सभी अपने बच्चों के बेहतर भविष्य के लिए वोट करें। युवराज धवन ने शुभम गिल की तारीफ की। भारत बनाम इंग्लैंड के बीच पांच मैचों की टेस्ट सीरीज चल रही है। दूसरा टेस्ट मैच विशाखापट्टनम के doctor Y S Rajasekhar Reddy cricket stadium में चल रहा है। इसमें शुभम गिल ने शतक जड़ दिया है। उसके बाद हर कोई इनकी तारीफ कर रहा है। गिल ने यह साबित कर दिया है कि उनके बल्ले में अभी भी दम है। गिल के शतक के बाद युवराज सिंह और शिखर धवन ने उनकी तारीफ की है और इसके साथ ही सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर पोस्ट शेयर किया है। आपको बता दें कि शुभम गिल ने एक सौ सैंतालीस गेंदों में एक सौ चार रन बनाए हैं। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत सारे लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है वेद प्रकाश सिंह, मोहम्मद शकीर हुसैन, विजय कुमार दास, शदुल्ला पालवी, श्रीजवी, शाहीन प्रवीण, रोहित कुमार, चंदन कुमार, गोना शर्मा, रंजीत मिश्रा, आशीष कुमार, पप्पू, रोशन कुमार, अमन राज, रोहित कुमार, अरजीत कुमार, जितेंद्र कुमार, रविशंकर, बाबुल मरांडी, सोम प्रकाश यादव। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का हमारा सवाल है, आपके अनुसार बिहार में होने वाली सक्षमता परीक्षा का विरोध करना सही है या गलत? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार की तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।